परचय नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त राहुल हम सब जानते हैं कि हमारा शरीर विभिन अंगों से मिलकर बना है हमारे शरीर के हर एक भाग का एक कार्य है हमारे शरीर ही की तरह वनस्पतियों के शरीर के भी कई अंग होते हैं आईए वनस्पतियों के विभिन अंगों और उनके कारियों के बारे में विस्तार से जाने। आउ सीखें। वनस्पतियों के अंगों को पहचानना, जड़, तना, पत्ती और फूल के आकार और कारे का वरणन करना, फल और बीज के कारे को समझाना। वनस्पति के अंग प्यारे दोस्तों, जैसा कि हम अपने आसपास देख सकते हैं कि पेड़ पौधों के विभिन प्रकार होते हैं, उन सब का रंग हरा होता है और हमारी आखों को ठंडक देता है। लेकिन क्या आपने किसी पौधे को बारी की से देखा है? आप इसके कुछ प्रमुक अंगों, तना, पत्ती, फल और फूल को जमीन के उपर देख सकते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इसके कुछ अंग जमीन के नीचे छिपे रहते हैं? इस अंग को जड़ कहते हैं। जड़ें आईए अब पौधों के अंगों के बारे में विस्तार से जानें। शुरुवात जड़ से करते हैं। जड़ पौधे का गैर हरा भाग होता है जो जमीन के नीचे बढ़ता है। क्या आप जानते हैं कि जड़ मुख्य तहत दो प्रकार की होती हैं। मूसला जड़ और रेशेदार जड़। लेकिन ये होती कैसी हैं? मुसला जड़ में एक मुख्य मोटी जड़ होती है, जो मिट्टी में गहराई तक जाती है। कई पतली और कमजोर जड़ें इस मुख्य जड़ से निकली होती हैं। मूसला जड़ मुख्य तह सेम, मटर और सर्सों के पौधों में पाई जाती हैं। लेकिन रेशेदार जड़ में तने के अंत में एक समान आकार की कई जड़ें जुड़ी होती हैं। यानि मूसला जड़ की तरह कोई एक मुख्य जड़ नहीं होती। इस तरह की जड़ें घास और गेहूं में पाई जाती हैं। जड़ों के कार्य। अभी तक हमने जड़ों की संरचना और प्रकार के बारे में जाना। लेकिन अब प्रश्ण यह है कि जड़ों का कार्य क्या है। दोस्तों, असल में जड़े पौधे को जमीन में मजबूती से टिकाए रखती हैं। वे पौधे के अन्य अंगों तक पहुचाने के लिए जमीन से पानी और खनिज सोकती हैं। कुछ पौधों में जड़े भोजन संग्रह का कार्य भी करती हैं। जैसे की गाजर, मूली या शलजम। पौधे द्वारा तैयार भोजन जड़ों में एकत्र रहता है। हम इन जड़ों को खाते हैं और पोशन पाते हैं। अब आईए तना के बारे में जाने। तना पौधे का हरा या भूरा भाग होता है जो जमीन के उपर विक्सित होता है। यह पौधे को सहायता देता है और उसकी शाखाओं, पत्तियों, फूलों और फलों को अपने शरीर पर वहन करता है। नए पौधों में तने का रंग हरा होता है, लेकिन समय के साथ पौधे की उम्र बढ़ने पर इसका रंग भूरा हो जाता है। कुछ पेड जैसे बरगद या आम के तने कठोर, मजबूत और भूरे होते हैं। इन्हें डाल कहते हैं, वहीं कुछ पेडों के तने जैसे केला, मोटे, किंतु मुलायम और हरे होते हैं। कुछ पौधों में तने इतने कमजोर होते हैं कि वो पौधे को सीधे नहीं रख पाते। ऐसे पौधे किसी मदद के सहारे चड़ते हैं, इसलिए इन्हें बेल कहते हैं। मनी प्लांट इसका सबसे अच्छा उधारण है। तने का कार्य आईए अब पौधों में तने के मुख्य कार्य पर ध्यान दें। हम इन तनों को खाते हैं और पोशन प्राप्त करते हैं। कुछ पौधों में भोजन तने में ही संग्रहित होता है। पत्तियां दोस्तों, पौधे का अगला अंग पत्ती है। यह पौधे का हरा भाग होता है जो तने पर उगता है। पत्तियां अलग-अलग प्रकार की होती हैं। कुछ गोल होती हैं, कुछ लंबी होती हैं और कुछ त्रिभुजाकार होती हैं। पत्ति के सतह को किनारा कहते हैं और ये किनारे भी अपने आकार ही की तरह अलग-अलग प्रकार के होते हैं। कुछ के किनारे सीधे होते हैं और कुछ के असमान। पत्ती के चप्टे भाग को पत्ती की लीफ ब्लेड कहते हैं। हर पत्ती के लीफ ब्लेड में एक मुख्य शिरा होती है और कई छोटी शिराएं इससे जुड़ी होती हैं। इन शिराओं के माध्यम से ही पानी पूरी पत्ती में पहुँचता है। पत्ती का मुख्य कार्य पौधे के लिए भोजन बनाना है। भोजन बनाने के लिए वे पानी, क्लोरोफिल, कार्बन डायोकसाइड और सूर्य के प्रकाश का उप्योग करती हैं। भोजन बनाने की इस विधी को प्रकास संशलेशन कहते हैं। इस प्रक्रिया में ऑक्सिजन का उत्सर्जन होता है। सभी सजीव प्राणियों को जीवित रहने के लिए ऑक्सिजन की जरूरत होती है। कुछ पौधे जैसे बंद गोभी और पुदीना अपनी पत्तियों में भ को खाते हैं। फूल दोस्तों आईए अब हम पौधे के सबसे आकरशक और सुन्दर भाग फूल को हाइलाइट करें। वे विभिन रंगों के होते हैं। वे विभिन आकार प्रकार के होते हैं। ज्यादा तर फूलों में मीठी खुश्बू होती है और जब यह फैलती है त तो कीडों और चिडियों को आकरशित करती है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि फूल को पौधे का प्रजनन अंग भी कहा जाता है क्योंकि वो पौधे की प्रजनन की प्रक्रिया में सहायता करते हैं। फल और बीज मुझे पता है कि आप में से ज़्यादा तर लोगों को फल पसंद हैं। फल पौधे का रसदार भाग होता है, यह पौधे के फूल से उत्पन होता है। फल विभिन्न आकार प्रकार और रंग के होते हैं। फल स्वास्थ के लिए अच्छे होते हैं क्योंकि उन में कई विटमिन होते हैं। दोस्तों, बीज फल के अंदर होते हैं। कुछ फल जैसे आम के अंदर सिर्फ एक बीज होता है, जबकि दूसरे कई फलों में कई बीज होते हैं, जैसे सेब और तर्बूज। क्या आप जानते हैं कि नया पौधा बीज से ही जन्म लेता है। यह नवजात पौधे के लिए भोजन भी संचय करता है। जब बीज को पानी, हवा और अनुकूल तापमान मिलता है, तो यह पनपना शुरू कर देता है, और जल्द ही एक नए पौधे के रूप में बढ़ने लगता है। हमने क्या चर्चा की। पौधे के मुख्य अंग जड, तना, पत्ती, फूल और फल हैं। तना, पत्ती, फूल और फल जमीन के उपर बढ़ते हैं, और जड जमीन के नीचे बढ़ती है। जड पौधे को जमीन में मजबूती से टिकाए रखती है। वे पौधे के अन्य अंगों तक पहुचाने के लिए जमीन से पानी और खनिज सोकती है जणों से पत्तियों तक पानी तने के माध्यम से जाता है कुछ पौधों में तने भी भोजन एकत्रित करते हैं पत्तियां पानी, क्लोरोफिल, कार्बन डायोकसाइड और सूर्य के प्रकाश की उपस्थदी में पौधे के लिए भोजन बनाती है फूलों को पौधे का प्रजनन अंग भी कहते हैं क्योंकि वे पौधे के प्रजनन में सहयोग करते हैं फल पौधे का रसदार भाग होता है, यह पौधे के फूल से उत्पन होता है, फल के भीतर बीज होते हैं, बीज से नया पौधा विक्सित होता है